हेलो गाइस, नमस्कार। मैं BHAVESH GAJPAL आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Lakshya with BHAVESH GAJPAL में। तो आज से हम टेस्ट सीरीज चालू करने वाले हैं, जिसमें एक इकतीस जुलाई, एक अगस्त और दो अगस्त तीन दिन का संपूर्ण छत्तीसगढ़ का टेस्ट होगा। आज इकतीस जुलाई की पाँच बजे की लाइव क्लास है। लाइव चैट बॉक्स का उपयोग करें, लाइव चैट बॉक्स को क्लिक करें, है ना, और उसमें आप आंसर दें। आपको आंसर केवल ए बी सी डी में देना है। हर आंसर के लिए, आंसर देने के लिए आपको दस से पंद्रह सेकंड का समय दिया जाएगा, ठीक है। आप उतने में उस क्वेश्चन को बनाकर comment box, live chat box में आंसर दें, ठीक है। जो टेस्ट बाद में देख रहे हैं को, कोई इशू नहीं है, कमेंट बॉक्स का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो लाइव देख रहे हैं पाँच बजे, पाँच बजे जुड़ कर देख रहे हैं, वो लाइव देखें, ठीक है। चलिए, जैसे कि मैं बताया हूँ कि मैं बहुत सारे कंटेंट फ्री में प्रोवाइड कराऊंगा, तो फ्री में प्रोवाइड करा रहा हूँ, लेकिन हर चीज़ मैं फ्री में प्रोवाइड नहीं करा सकता, इस चीज़ को भी आप समझिए, ठीक है। देखिए, टेस्ट वगैरह में अगर पेपर का एग्ज़ाम का डेट पोस्टपोन होता है या बढ़ता है तो मैं सारे जितने भी टेस्ट होंगे सब आपको फ्री में प्रोवाइड करूंगा, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो या ठीक है आपका जो भी सब्जेक्ट हो, सबका टेस्ट आपको फ्री में प्रोवाइड करूंगा इन केस ऑफ फ्यूचर अगर पोस्टपोन होता है एग्जाम, ठीक है। आपको लगातार टेस्ट सीरीज चलते रहेगा। अभी जितने भी मेरे से हो पा रहे हैं, समय की कमी है, फिर भी मैं अपने तरीके, अपने तरफ से जितना मेरे से हो पाता है, जितना समय निकल पाता है, मैं आपके लिए वीडियोज़ बनाता ज़रूर हूँ, ठीक है, और आगे भी बनाऊँगा। एक बात और कि अगर मैं कोई चीज़ में आपको पर्टिकुलर बोल दिया हूँ कि ये इस चीज़ के लिए है, तो उस चीज़ से संबंधित और दूसरा मैसेज ना करें, ठीक है। मैं हर वीडियो में क्लियर बता देता हूँ कि कौन सा फ्री क्लास है, कौन सा पेड क्लास है, ठीक है। चलिए, एक और बात, एक और, एक और बात जो हमें समझना चाहिए कि अभी समय का अभाव है, तो मेरे जो टेस्ट है ना वो अभी स्कैन के फॉर्म में रहेंगे, ठीक है। जब समय आएगा तो मैं उसको बाकायदा टाइपराइटर से टाइप करवा के, ठीक है, वन बाई वन लाइन से जमवा के, ठीक है, बाकायदा नंबरिंग के साथ, सीक्वेंस के साथ आपको टेस्ट प्रोवाइड करूंगा। लेकिन अभी समय का इतना अभाव है कि जैसे मेरे से हो पा रहा है, जिस वे में मेरे से हो पा रहा है, जितना समय मेरे से हो पा रहा है रिकॉर्डिंग करने में, एडिट करने में, उसको डालने में, मैं आप तक टेस्ट प्रोवाइड कराऊंगा। चलिए बढ़ते हैं पहले टेस्ट की ओर, ठीक है। सभी मानक सोर्स से लिया गया आंसर के साथ है। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन को पढ़ते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। अभी स्कैन के फॉर्म में आगे आने वाले समय में मैं इसको बाकायदा प्रिंट आउट करवा के, ठीक है, सीक्वेंस वाइज, सीक्वेंस वाइज जैसे आप प्रिंट आउट में टेस्ट देते हैं वैसा ही आपको प्रोवाइड कराऊंगा। इसका पीडीएफ मैं आपके अपने टेलीग्राम चैनल Lakshya with BHAVESH GAJPAL पर भी प्रोवाइड कराऊंगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि जैसे ही मैं वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सक-, हो सके। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बाकी के लिंक दिए हुए हैं, प्लेलिस्ट में बाकी ACF RANGER के फ्री क्लासेस के लिंक हैं, सभी आप वहां से देख सकते हैं। चलिए देखते हैं सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक में कलचुरी शासक दिया है, सूची दो में उपलब्धियां दी हुई हैं। पूरा 20 क्वेश्चन आप देखें, बहुत सारा क्वेश्चन आपको नया मिलेगा और मस्त क्वेश्चन का संग्रह है ये पूरा, हर वैरायटी का क्वेश्चन है। ऐसे 20 क्वेश्चन हर दिन मैं प्रोवाइड कराने का कोशिश करूंगा आपको, ताकि पूरा तैयारी हो जाए क्वेश्चन देख देख के ही। ठीक है, आप थ्योरी उधर से पढ़िए, जो भी बुक आपके पास है क्वेश्चन यहाँ से देखिए। क्वेश्चन एक में बोल रहा है कि पृथ्वीदेव प्रथम राजीव लोचन, ठीक है, सेनापति जगतपाल देव द्वारा मंदिर का जीर्णोद्धार कराया गया। ठीक है, क्या बोल रहे हैं, पृथ्वीदेव प्रथम, ठीक है, यहां से ये ऐसा है, सेनापति जगतपाल देव द्वारा राजीव लोचन मंदिर का जीर्णोद्धार कराया गया, ये इस टाइप का है ना, ये अभी छपा थोड़ा सा गलत है, तो ध्यान देंगे इस क्वेश्चन को। क्या बोल रहा है भाई, पृथ्वीदेव प्रथम है और ये पूरा लाइन ये है ऐसा, सेनापति जगतपाल देव द्वारा राजीव लोचन मंदिर का जीर्णोद्धार कराया गया, ये पूरा एक साथ है। ठीक है, चलिए दूसरा जो बोला है, बी बोल रहा है कि जाजल देव प्रथम ने छिंदक नागवंशी राजा सोमेश्वर देव की पराजय। ठीक है, राजा जाजल देव प्रथम का साथ में क्या लिखा दूसरे नंबर पे, छिंदक नागवंशी राजा सोमेश्वर की पराजय। तीसरे नंबर पे क्या लिखा, जाजल देव द्वितीय सकल कोसलाधिपति की उपाधि ग्रहण की। क्वेश्चन डी क्या लिखा है, पृथ्वी देव द्वितीय, ठीक है, पृथ्वीदेव द्वितीय त्रिपुरी के कलचुरी राजा जयसिंह की पराजय। ठीक है, आपको सुमेलित करना है, छोटा कर देता हूं मैं, आप सुमेलित कीजिए जल्दी से। ठीक है, आपको 10 से 15 सेकंड का समय दिया जाएगा। लाइव चैट बॉक्स का उपयोग करें, ए बी सी डी ही लिखे केवल। जी, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा आपका, जितने लोगों ने लाइव चैट बॉक्स में आकर सही आंसर दिया वो सही कर रहे हैं, सी इसका आंसर आएगा, सी इसका आंसर आएगा। पहले क्वेश्चन का आंसर आएगा आपका सी, पृथ्वीदेव प्रथम। ठीक है, पृथ्वीदेव प्रथम का संबंध है सकल कोसलाधिपति की उपाधि ग्रहण की। जाजल देव प्रथम का संबंध है आपका छिंदक नागवंशी राजा सोमेश्वर की पराजय, है ना। जाजल देव द्वितीय का संबंध है आपका त्रिपुरी के कलचुरी राजा जयसिंह की पराजय। और पृथ्वीदेव प्रथम का संबंध है आपका सेनापति जाजल देव द्वारा राजीव लोचन मंदिर का जीर्णोद्धार पृथ्वीदेव द्वितीय के समय हुआ। ठीक है, ये आपका पहला क्वेश्चन। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। दूसरे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे आप, क्या बोल रहा है, निम्नलिखित सॉरी निम्नलिखित कथनों कथन पढ़िए। ठीक है, पहला, सुपरिटेंडेंट के रूप में मेजर एगिन्यू ने छत्तीसगढ़ की राजधानी रतनपुर से रायपुर स्थानांतरित की। आधुनिक इतिहास को तो मैं बहुत अच्छे तरीके से दो तीन मानक बुक को मिलाकर बाकायदा व्हाइट बोर्ड में पढ़ाया हूं। आप प्लेलिस्ट में जाकर पूरे छत्तीसगढ़ के वीडियो के वीडियो को लाइन से देखा पूरा समझ आएगा, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। दूसरा बिंदु बोल रहा है उसने छत्तीसगढ़ के प्रशासनिक ढांचे का पुनर्गठन किया। तीसरा बिंदु बोल रहा है उसने छत्तीसगढ़ में पंचायत व्यवस्था स्थापित की। सही उत्तर चुनिए, ए एक दो तीन, बी एक एवं दो, सी दो एवं तीन सही है, डी एक एवं तीन सही है, या ई इनमें से कोई नहीं। ठीक है, अभी केवल चार ऑप्शन आएंगे। ठीक है, ये पांच ऑप्शन के साथ बना हुआ है।
तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल्दी से A B C D live chat box में लिखे हैं आप। जी, इस वाले क्वेश्चन का आंसर होगा बी, एक एवं दो सही हैं। ठीक है, सुपरिटेंडेंट के रूप में मेजर एगेन्यू ने छत्तीसगढ़ की राजधानी रतनपुर से रायपुर स्थानांतरित की और उसने छत्तीसगढ़ के प्रशासनिक ढांचे का पुनर्गठन किया, या ऐसा कहा जा सकता है कि रायपुर और रतनपुर का प्रशासनिक एकीकरण किया। ठीक है, ऐसा भी कह सकते हैं, एक और दो सही हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है ना, नंबर पर ध्यान दीजिए, इसमें बारह लिखा है लेकिन आप इसको क्वेश्चन नंबर तीन मानिए। चलिए देखते हैं, 2011 की जनगणना अनुसार क्रमशः अधिकतम एवं न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले जिले निम्नलिखित में से कौन से हैं? एक रायगढ़, दो नारायणपुर, तीन जांजगीर चांपा, चार बीजापुर, पांच सुकमा। सही उत्तर चुनिए A B C D E. आपको केवल A B C D E ही लिखना है आंसर पे। लाइव चैट बॉक्स में आंसर दें, जो बाद में देख रहे हैं वीडियो वो कमेंट बॉक्स का उपयोग कर सकते हैं। जी, इस क्वेश्चन का आंसर होगा जी, जिन्होंने भी बहुत सही आंसर दिया है, जिन्होंने आंसर दे रहा है, ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा डी, दो एवं तीन सही, तीन एवं दो सही है, सॉरी है ना, तीन व दो, क्रम अनुसार तीन व दो आएगा। ठीक है, जांजगीर चांपा सबसे अधिकतम और न्यूनतम जनसंख्या आपका सुकमा। ठीक है, 2011 की जनगणना अनुसार क्रमशः अधिकतम एवं न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले, जनसंख्या घनत्व वाले मतलब पॉपुलेशन डेंसिटी वाले जिले जो हैं, पॉपुलेशन, पॉपुलेशन डेंसिटी वाले जिले निम्नलिखित में से कौन से हैं? तो इसका आंसर आएगा डी, तीन व दो हैं, मतलब जांजगीर चांपा अधिक जनसंख्या घनत्व और आपका नारायणपुर सबसे कम जनसंख्या घनत्व 2011 की जनगणना के आधार पर। इसका आंसर आएगा डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। 2011 की क्वेश्चन नंबर चार है ये, 2011 की जनगणना के अनुसार क्रमशः अधिकतम एवं न्यूनतम अनुसूचित जनजाति वाले जिले निम्नलिखित में से कौन से हैं? एक बीजापुर, दो नारायणपुर, तीन दंतेवाड़ा, चार रायपुर, पांच जांजगीर चांपा। अधिकतम एवं न्यूनतम अनुसूचित जनजाति शेड्यूल्ड ट्राइब, ठीक है, एसटी जनजाति वाले जिले आपको देखना है। ऑप्शन में से एक पाँच, एक चार, दो चार, तीन चार और तीन पाँच, ए बी सी डी लिखकर ही आंसर दें।
तो question number four, question number इस क्वेश्चन का आंसर होगा जिसमें 14 क्रम लिखा हुआ है, है ना, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका ए, एक एवं पाँच सही है। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जो है संख्या जो है वो आपका बीजापुर में है और न्यूनतम आपका जन जांजगीर चांपा में है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पांचवा, राज्य में मिनी माता हसदेव बांगो परियोजना की कुल सिंचाई क्षमता क्या है? ए ठीक है दो लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ हेक्टेयर, बी एक लाख तिहत्तर हज़ार एक सौ अस्सी हेक्टेयर, सी दो लाख सत्ताईस हज़ार चार सौ हेक्टेयर, डी चार लाख बीस हज़ार पाँच सौ अस्सी हेक्टेयर, या इनमें से कोई नहीं। ए बी सी डी लिख कर ही आंसर दे। ये क्वेश्चन नंबर बीस लिखा है लेकिन क्वेश्चन नंबर वास्तव में ये पाँच है, ये लिख देता हूँ मैं पाँच, है ना। क्वेश्चन नंबर पाँचवा का आंसर दे, ऐसे चेंज करते जाऊंगा। क्वेश्चन नंबर पांचवे का आंसर दे। बीस क्वेश्चन है, अंतिम तक बने रहे, बहुत सारे नए क्वेश्चन मिलेंगे आपके। आर्थिक सर्वेक्षण के क्वेश्चन भी इसमें ऐड किया हूं मैं जी। क्वेश्चन नंबर पाँच है ना, पाँच का आंसर आप देंगे, पाँच नंबर चेंज कर दिया हूं उसको, देखिए मैं जी, इसका आंसर होगा डी चार लाख बीस हजार पाँच सौ अस्सी हेक्टेयर। ठीक है, मिनी माता हसदेव बांगो परियोजना की कुल सिंचाई क्षमता चार लाख बीस हजार पाँच सौ अस्सी हेक्टेयर है। क्वेश्चन नंबर छह की ओर आगे बढ़ते हैं हम। ठीक है, इसको मैं क्वेश्चन नंबर छह कर देता हूं। चलिए, राज्य में सबसे अधिक वन का क्षेत्रफल है? ए सरगुजा जिला, बी बस्तर जिला, सी कोरबा जिला, डी नारायणपुर जिला, या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, कौन सा सबसे अधिक वन का क्षेत्रफल? क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह का आंसर देंगे आप जी, इसका आंसर होगा डी नारायणपुर जिले में सबसे अधिक वन का क्षेत्रफल है। इसको मैं आपको किसमें पढ़ाया हूं? इसे मैं आपको, ठीक है, आर्थिक सर्वेक्षण वानिकी वाले में पढ़ाया हूं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देखें। चलिए क्वेश्चन नंबर सात की ओर आगे बढ़ते हैं, है ना। क्वेश्चन नंबर सात को ध्यान से पढ़ेंगे। ये क्वेश्चन नंबर सात है। बलवंत राय मेहता समिति के अनुसार जिला को ए जिला परिषद से अलग रखना चाहिए, बी जिला परिषद का मताधिकार ना रखने वाला सदस्य होना चाहिए, जिला परिषद का मताधिकार से युक्त सदस्य होना चाहिए, डी जिला परिषद का अध्यक्ष होना चाहिए, ई इनमें से कोई नहीं। बलवंत राय मेहता समिति के मतानुसार, ये सब सीजीपीएससी है ना के क्वेश्चन बहुत सारे मैं पुराने भी उठाया हूँ, ये सब सीजीपीएससी के भी क्वेश्चन इनमें इंक्लूडेड है, जो सीजीपीएससी जिस लेवल का क्वेश्चन पूछता है वो भी इसमें इंक्लूडेड है। ठीक है, तो ए बी सी डी लिखकर आंसर दे क्वेश्चन नंबर सात का आप।
ठीक है, देखिए पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत का क्वेश्चन है ये। पंचायती राज में पंचायती राज व्यवस्था के लिए कितनी समितियां बनी? बैक्स बना, बी ए जी एस, ये कोडिंग बता देता हूँ। बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता, ठीक है, जी वी के राव और सिंघवी समिति। ठीक है, कौन कौन सा? सिंघवी समिति। तो बैक्स लेकर आए, पंचायती राज को बैक्स में लेकर आए, ये क्रम है। तो बलवंत राय मेहता समिति प्रमुख है, जिनमें से जिन्होंने क्या दिया, क्वेश्चन नंबर सात जो है इसका आंसर जो होगा वो आपका डी होगा, जिला परिषद का अध्यक्ष होना चाहिए। ये इन्होंने, ठीक है, समिति के अनुसार जिलाधीश को जिला परिषद का अध्यक्ष होना चाहिए, ये कहा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। ये क्वेश्चन नंबर आपका आठ है। ठीक है, लिंगोपाटा कौन गाते हैं? एकदम सरल क्वेश्चन है, लिंगोपाटा कौन गाते हैं? A Dewar, B Basdeva, C Pradhan, D Bhimma, E इनमें से कोई नहीं। लिंगोपाटा कौन गाते हैं? दिए गए ऑप्शन में से लिंगोपाटा कौन गाते हैं? आपको जनजाति तो एकदम मैं ऑथेंटिक सोर्स से करवाया हूं, दो, दो बुक को मिलाकर करवाया हूं। आप जनजाति के वीडियो प्लेलिस्ट से या डिस्क्रिप्शन बॉक्स से प्राप्त कर सकते हैं। लाइन से अठारह वीडियो डाले हैं, अभी और डालेंगे जी। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर होगा सी, प्रधान। प्रधान जो है वो लिंगोपाटा गाते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ की ओर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, इसे नौ मानिए। छत्तीसगढ़ मातृ मृत्यु मृत्यु दर एसडीजी के अनुसार दो हज़ार दो हज़ार तीस तक लक्ष्य रखा गया। एसडीजी क्या है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल होता है इसका मतलब, अर्थात धारणीय विकास लक्ष्य। इसके अनुसार 2020 तक का लक्ष्य क्या रखा गया? मातृत्व मृत्यु दर के लिए, मतलब कितनी माताएं, ठीक है, मर रही हैं बच्चे को जन्म देते समय। ठीक है, तो ये मातृत्व मृत्यु दर कहलाता है। इसको कितना कम करना है कि कितनी माताएं मरनी चाहिए, है ना, इसको कितना कम कर सकते हैं हम, ये है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंतर्गत। तो इसका लक्ष्य कितना रखा गया है आप बताएंगे जल्दी से मुझे जी। इसका आंसर होगा डी, सौ से कम का लक्ष्य रखा गया है। किस, किससे? सौ से कम का लक्ष्य रखा गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंतर्गत मातृत्व मृत्यु दर को सौ से कम करने का लक्ष्य रखा गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस की ओर आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर दस मानिए इसको। ठीक है, आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़े, इसके पीडीएफ में टेस्ट होने के बाद आपको टेलीग्राम चैनल में भी प्रोवाइड कराऊंगा। गोदना शिल्पकार, आर्टिज्म, आर्टिसन सॉरी, है ना, कौन है? गोदना शिल्पकार कौन है भाई? ए मुरिया, बी बैगा, सी ओझा, डी गदबा, इनमें से कोई नहीं। इसको तो मैं अच्छे से एकदम क्लियर किया हूं, इसका डाउट। ठीक है, गोदना शिल्पकार कौन है भाई? तो ओझा जो होते हैं, बिल्कुल सही आंसर, ओझा जो होते हैं, ओझा गोड़ बोलते हैं ना, ओझा गोड़। ठीक है, तो ये जो है गोदना शिल्पकार होते हैं। यदि ऑप्शन पे दीवार रहता तो आप दीवार लगाते, क्योंकि दीवार और ओझा में सर्वाधिक जनजातियों में दीवार जाति के लोग जो हैं, ठीक है, दीवार जाति के लोग, ध्यान दीजिएगा, वो गोदना गोदने का काम करते हैं, जबकि ओझा गोड़ जो है वो बहुत कम जनजातियों में गोदना गोदने का काम करते हैं। अधिकतर में आप अगर पूरी जनजातियों को पढ़ेंगे तो बीस जनजातियों के लिए गोदना गोदने का काम कम से कम दीवार करते हैं, ठीक है। इसलिए अगर दीवार ऑप्शन पर आ, दीवार भी लगाएंगे क्योंकि पहले आंसर ले चुका है। स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस 2017 का क्वेश्चन पेपर उठाकर देखें। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 11, छिंद पत्ते से चटाई व टोकरी कौन बनाते हैं? ए कमार, बी शिकारी, सी कंडरा, डी सौता, ई इनमें से कोई नहीं। कौन बनाते हैं छिंद पत्ते से चटाई व टोकरी कौन बनाते हैं? ठीक है, ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या होगा भाई? जी ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर होगा बी, शिकारी लोग जो है छिंद पत्ते से चटाई व टोकरी बना, बनाते हैं। ये पढ़ाया हूं आपके जनजाति में, ठीक है, आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की ओर आगे बढ़ते हैं, जल्दी से खत्म हो जाएगा, 20 क्वेश्चन है मात्र, 20 से ज्यादा करूंगा तो आप बोर हो जाएंगे। छत्तीसगढ़ में रहस नृत्य किस त्यौहार में करते हैं? रहस नृत्य, ठीक है, किस त्यौहार में करते हैं? A Deepawali, B Janmashtami, C Holi, D Navratri, E इनमें से को, कोई नहीं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 है, सॉरी है ना, 20 लिखा गया था। क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर देंगे, छत्तीसगढ़ में रहस नृत्य किस त्यौहार में करते हैं? दीपावली, जन्माष्टमी, होली, नवरात्रि या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 12 का जो आंसर होगा वो आपका होगा सी, होली। होली त्योहार में रहस नृत्य किया जाता है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर 13, तेरहवें क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 की ओर आगे बढ़ते हैं, तेरहवें क्वेश्चन की ओर। छत्तीसगढ़ सकल राज्य घरेलू उत्पाद अर्थात जीएसडीपी अर्थात ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट स्थिर भाव मतलब 2011-12 के अनुसार औसत वृद्धि कितनी है? एवरेज जो वृद्धि हुई है, औसत वृद्धि जीएसडीपी में छत्तीसगढ़ के वो कितनी है? सभी सालों का औसत जब निकालेंगे तो कितना है, सब पढ़ाया हूं आपको। लेक्चर नंबर 1 देखिएगा, आर्थिक सर्वेक्षण, आर्थिक सर्वेक्षण के लिए प्लेलिस्ट में जाएं, सब है मेरे यूट्यूब चैनल पे फ्री में सब। तो इसका आंसर आएगा डी, 5.58% वृद्धि हुआ है सकल राज्य घरेलू उत्पाद में। औसत वृद्धि जो हुई है, एवरेज जो हुई है वो 5.58 परसेंटाइल का हुआ है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 की ओर आगे बढ़ते हैं। चौदहवां क्वेश्चन, रामायण सार संग्रह पुस्तक के रचनाकार कौन हैं? ठीक है, ए भास्कर भट्ट, बी कवि ईशान, सी गंगाधर मिश्र, डी पंडित तेजनाथ शास्त्री, ई इनमें से कोई नहीं। रामायण सार संग्रह पुस्तक के रचनाकार कौन है? क्वेश्चन नंबर 14, क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर आप देंगे, रामायण सार संग्रह पुस्तक के रचनाकार कौन है भाई? थोड़ा समय दे देता हूं, सोच लीजिए एक बार। जी इसका आंसर होगा सी, गंगाधर मिश्र जो है रामायण सार संग्रह पुस्तक के रचनाकार हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, सीजीपीएससी प्री 2018 में आया हुआ। क्वेश्चन नंबर 15 कर देता हूं इसको। छत्तीसगढ़ में ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा है? ठीक है, जल ऊर्जा, तापीय ऊर्जा, सोलार ऊर्जा या सोलर ऊर्जा, डी पवन ऊर्जा। कौन सा ऊर्जा का मुख्य स्रोत है? हम लोग किससे सर्वाधिक ऊर्जा उत्पन्न करते हैं? जल ऊर्जा से, तापीय ऊर्जा से, सोलर ऊर्जा से या पवन ऊर्जा से? पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर बहुत ही सरल आंसर है, ठीक है, तो इसका आंसर आएगा, लाइव चैट बॉक्स में आंसर दीजिए जल्दी से, ए बी सी डी लिखें केवल। पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर ए बी सी डी, पंद्रह का ए बी सी डी। आर्थिक सर्वेक्षण का क्वेश्चन है सब ये जी, इसका आंसर आएगा बी, तापीय ऊर्जा, ठीक है, तापीय ऊर्जा, थर्मल एनर्जी, ये छत्तीसगढ़ में ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। इसका आंसर आएगा बी पंद्रहवें क्वेश्चन का। अब देखते हैं सोलहवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह, ठीक है, यदि आपको वीडियो धुंधला दिखता है ना तो आप क्या करेंगे, अपर टॉप कॉर्नर पे थ्री डॉट जो बने होते हैं उसको क्लिक कीजिए, वहां पर क्वालिटी आएगा, क्वालिटी ऑटो में होगा, उसको आप हमेशा 480 पिक्सल्स में सेट करके रखें ताकि आपको वीडियो हमेशा क्लियर दिखे, कोई भी वीडियो देखते हो, और वीडियो को हमेशा लैंडस्केप मोड पे मतलब आड़ा करके देखें। क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर क्या होगा, छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री खाद्यान्न सहायता योजना प्रारंभ किया गया, ठीक है, 1 अप्रैल 2005 से, 1 अप्रैल 2006 से, 1 अप्रैल 2007 से, 1 अप्रैल 2008 से, या इनमें से कोई नहीं। क्या आएगा इसका आंसर, मुख्यमंत्री खाद्यान्न सहायता योजना। जी, इसका आंसर होगा, बहुत सही आंसर दे रहे हैं जो भी लाइव चैट बॉक्स में आंसर दे रहे हैं जितने भी लोग जी, इसका आंसर होगा सी, 1 अप्रैल 2007 से मुख्यमंत्री खाद्यान्न सहायता योजना प्रारंभ किया गया। केवल 4 क्वेश्चन और बचे हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रहवां की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रहवां, सेवनटीन की ओर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रहवां की ओर आगे बढ़ते हैं। सत्रहवां नाम दे देता हूं इसको। वर्तमान में कुल खालिस्तान लाख परिवारों को राशन कार्ड जारी किया गया। वर्तमान में कुल कितने लाख परिवारों को राशन कार्ड जारी किया गया? संतावन दशमलव नौ पाँच लाख, तिरसठ लाख, छप्पन दशमलव छः पाँच लाख या पैंसठ लाख। कितने परिवारों को राशन कार्ड जारी किया गया वर्तमान में? जल्दी से बताएंगे इसका आंसर। जी, इसका आंसर होगा, थोड़ा सोच लीजिए आप, विचार कर लीजिए कौन सा, कितने परिवारों को राशन कार्ड जारी किया गया वर्तमान में। जी, इसका आंसर होगा डी, पैंसठ लाख। पैंसठ लाख परिवारों को, वर्तमान स्थिति क्या है, पैंसठ लाख परिवारों को राशन कार्ड जारी किया गया। सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह प्राचीन इतिहास, छत्तीसगढ़ के प्राचीन इतिहास से संबंधित है, इसे एटीन नाम दे देता हूं। प्राचीन छत्तीसगढ़ के किस राजवंश के शासनकाल में सिरपुर स्थित लक्ष्मणेश्वर मंदिर का निर्माण किया गया? किस राजवंश के शासनकाल में? ए पांडु वंश, बी रासरभपुरी वंश, सी नल वंश, डी राजर्षि तुल्यकुल वंश, ई इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताएंगे, आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर 18 कर देता हूं उसको, है ना, 18 क्वेश्चन का आंसर देंगे जल्दी से, केवल दो क्वेश्चन और बचे हैं इसके बाद।
जी, इसका आंसर होगा ए, पांडु वंश, बहुत सही, ठीक है। तो पांडु वंश के द्वारा या राजवंश के द्वारा, ठीक है, सिरपुर स्थित लक्ष्मणेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया गया इसी इन्हीं के शासनकाल में, है ना, इन्हीं के शासनकाल में करवाया गया पांडु वंश, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। क्वेश्चन नंबर 19वें की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 कर देता हूं इसको मैं। नल वंश के शासक की स्वर्ण मुद्राएं कहाँ मिली थी? ए अड़ंगा केशकाल, बी ठीक है बकावंड बस्तर, सी सरोना कांकेर, डी दरभा बस्तर, ई इनमें से कोई नहीं। क्या होगा आंसर? क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर क्या होगा? जल्दी से 19 का ए बी सी डी ही लिखे केवल आप। सभी मानक सोर्स से लिए गए आंसर हैं, ऑथेंटिक आंसर हैं जी। बहुत सही आंसर दे रहे हैं जितने भी दे रहे हैं। अड़ंगा केशकाल से नल वंश शासकों की स्वर्ण मुद्राएं प्राप्त हुई। अंतिम क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं हम। अंतिम क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 20, अंतिम क्वेश्चन। लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ए मुख्यमंत्री के द्वारा, बी राज्यपाल के द्वारा, सी गृह मंत्री के द्वारा, डी राष्ट्रपति के द्वारा, ई राज्य के मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर राज्यपाल के द्वारा। अभी केवल चार ऑप्शन आएंगे, ये पांच ऑप्शन वाला है, ठीक है। अभी के पीएससी में चार ऑप्शन आने चालू हो गए तो चार ऑप्शन ही होंगे। तो क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर आप दे सकते हैं A B C D E. लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? इसका आंसर होगा बी, ठीक है, क्या होगा? बी इसका आंसर होगा, राज्यपाल के द्वारा लोक सेवा आयोग के अध्यक्षों की नियुक्ति की जाती है, ठीक है। इस प्रकार ये 20 क्वेश्चन आपके संपूर्ण हिंद छत्तीसगढ़ के कंप्लीट होते हैं। इसी प्रकार कल का टेस्ट भी शाम का दें, इसमें भी बहुत सारे नए क्वेश्चन सबको मिक्स करते हुए पंचायती राज के, नगरीय निकाय के, ठीक है, पुराने क्वेश्चन, आधुनिक इतिहास के, प्राचीन इतिहास के, आपका जनसंख्या के, आपका जन, आपका आर्थिक सर्वेक्षण के, आपका जनजाति के, आपका नदी पहाड़ पर्वत भी शामिल करूंगा अगले कुछ वीडियो में। तो ये सभी को मिलाकर दिए जाएंगे बीस क्वेश्चन। आप ऐसे बीस बीस क्वेश्चन करके लगातार करते रहेंगे तो बहुत तैयारी हो जाएगा। समय निकालकर मैं बिल्कुल आपके लिए फ्री में वीडियो बनाऊंगा, कोई आप इससे निश्चिंत रहें। धन्यवाद।